हेलो बच्चों, अब हम देखेंगे कि तकसीम का अमल किस तरह से किया जाता है। पिछले जमातों में हमने सिर्फ तकसीम के मायने समझे और उसके अज्जा देखकर कुछ सिंपल सी मिसालें यहाँ पर देखी थी। अब हम देखेंगे कि जो दो हिंसी अदद है उसको एक हिंसी अदद से किस तरह से हम तकसीम कर सकते हैं। तो चलिए तकसीम करने के लिए हम शुरुआत करते हैं। हमें पचहत्तर को पाँच से तकसीम करना है। इसके लिए सबसे पहले हम यहाँ पर सबसे आखिर में जो हिस्सा होगा उसको ध्यान में रखेंगे। कौन सा हिस्सा है यहाँ पर? सात। तो हमको पाँच का पहाड़ा यहाँ पर पढ़ना है। पाँच का पहाड़े में हम वहाँ पर रुकेंगे या फिर हम उस अदद पे रुकेंगे जहाँ सात आए, या फिर अगर सात पाँच के पहाड़े में नहीं आएगा तो उससे थोड़ा सा कम अदद जो भी पाँच के पहाड़े में आएगा वहाँ पर हम रुकेंगे। जैसे कि पाँच के पहाड़े में पाँच का पाँच, पाँच दूनी दस, दस क्या होगा? सात से बड़ा हो जाएगा, तो हम यहाँ पर सात दूनी दस नहीं ले सकते, तो हम लेंगे यहाँ पर पाँच एक पाँच। तो एक को यहाँ पर लिख देंगे खारजा किस्मत में और पाँच को नीचे लिख देंगे और अब इन दोनों की तफरीक कर देंगे। सात में से पाँच तफरीक किया, कितने बच गए? दो। अब या फिर हम इसको इस तरह से भी कह सकते हैं, क्योंकि सात यहाँ पर दहाई के मकाम पर है तो सात दहाई में से पाँच दहाई तफरीक किए, बच गए दो। अब ये जो इकाई के मकाम का पाँच है उसको हम जूं का तू नीचे ले लेंगे। अब क्या बन गया ये? पच्चीस। अब पाँच के पहाड़े में पच्चीस आता है या नहीं, ये तो पहाड़ा पढ़ने के बाद ही हम देख सकते हैं। चलिए पाँच का पहाड़ा पढ़ते हैं। पाँच एक पाँच, पाँच दूनी दस, पाँच तिया पंद्रह, पाँच चौक बीस, पाँच पंजे पच्चीस, पाँच छः के तीस। तो पाँच छः के तीस क्या हो जाता है? बड़ा हो जाता है, लेकिन पाँच पंजे पच्चीस ये एकदम बराबर आता है। तो पाँच पंजे का पाँच यहाँ पर लिखेंगे, पाँच पंजे पच्चीस यहाँ पर लिखेंगे, फिर इन दोनों की तफरीक कर देंगे। पाँच इकाई में से पाँच इकाई गए, रह गए सिफर इकाई, दो दहाई में से दो दहाई गए, रह गए सिफर दहाई। तो जब भी बाकी सिफर आता है इसका मतलब दिया हुआ अदद पाँच से पूरी तरह तकसीम होता है और इसका जवाब आता है पंद्रह। ठीक है, तो ये हो गई हमारी पहली मिसाल। अब हम दूसरी मिसाल की तरफ बढ़ते हैं।
तो हमारी दूसरी मिसाल है, हमको तकसीम करना है पैंतालीस को, लेकिन किससे? चार से। तो चलिए तकसीम करते हैं। वही हमारा तरीका, चार के पहाड़े में चार कहाँ आता है? एक पे ही आता है। चार एकन चार, तो एकन का एक ऊपर लिखेंगे और चार नीचे। चार में से चार गए, रह गया सिफर। अब ये जो बाजू वाला पाँच है उसको नीचे उतारेंगे। चार के पहाड़ा पाँच आता है क्या चेक करेंगे। चार एकन चार, चार दूनी आठ, आठ क्या होगा? पाँच से बड़ा होगा, इसलिए हम यहाँ पर चार एकन चार लिखेंगे। पाँच में से चार गए, रह गया एक। चूंकि यहाँ पर बाकी एक है, इसका मतलब हमारा पाँच पैंतालीस चार से पूरी तरह तकसीम नहीं होता है। इसका जवाब आता है ग्यारह और एक रह जाता है बाकी। ठीक है, उम्मीद करती हूँ कि आपको दो हिंसी अदद को एक हिंसी अदद से किस तरह ज़रब कर सकते हैं ये समझ आ गया होगा। इसी तरह की और मिसालें बच्चों से हल करवाएं। शुक्रिया।